Hello everyone, welcome back to आपके अपने चैनल Fashreet पर। सो आज के वीडियो हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ब्लाउज़ के बैक नेक के डिज़ाइंस के आइडियाज़ के बारे में। सो, अगर आप भी साड़ीज़ पहनना प्रेफर करती हैं और ब्लाउज़ के बैक नेक के नए नए डिज़ाइंस की तलाश करनी है तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। आप इस वीडियो को एंड तक देखना, स्किप बिल्कुल मत करना, वरना आप अच्छे अच्छे आइडियाज़ और डिज़ाइंस को ज़रूर मिस कर जाएंगे। आज की इस वीडियो में आपको बहुत ही लेटेस्ट एंड ट्रेंडिंग आइडियाज़ देखने को मिलेंगे। ब्लाउज़ पहनना तो किसे नहीं पसंद, हर कोई अपनी लुक को ब्लाउज़ के साथ डिज़ाइन करता है, चाहे वो साड़ीज़ के साथ हो चाहे वो लहंगा के साथ हो। और अगर हम बात करें इसके बैक नेक की डिज़ाइंस की तो ये हमेशा ही ट्रेंडिंग में रहते हैं और हर कोई अपनी लुक को यूनिक और सबसे हटके दिखाने के चक्कर में इस तरह के बैक नेक डिज़ाइंस स्टाइल करती हैं। सो अगर आप भी सबसे यूनिक और हटके लगना चाहती हैं तो आप इस तरह के बैक नेक डिज़ाइंस कर सकती हैं। इस तरह के नेक डिज़ाइंस आप अपने किसी भी ओकेजन पर भी वेयर कर सकती हैं और आपको बहुत ही कंफर्टेबल और स्टाइलिश लुक मिलती है। आप चाहें तो आप इस तरह के ब्लाउज़ के डिज़ाइंस को अगर आप किसी की वेडिंग स्पेशल कोई ड्रेस बना रही हैं, चाहे वो लहंगा के साथ है चाहे वो साड़ी के साथ, आप इस तरह के ब्लाउज़ के डिज़ाइन करती हैं तो आपकी लुक बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश और चार चांद लग जाते हैं। इस तरह के नेक डिज़ाइंस काफ़ी सारी गर्ल्स तो कर भी चुकी हैं, लेकिन अगर आप सबसे यूनिक और सबसे हटके लगना चाहती हैं, चाहे आपका ब्लाउज़ प्रिंटेड है चाहे वो प्लेन है चाहे वो किसी भी फैब्रिक में है, आप इस तरह के डिज़ाइंस ईज़िली ट्राई कर सकती हैं। वैसे तो आपने बहुत सारी लेडीज़ को सबसे यूनिक बैक नेक डिज़ाइंस के साथ देखा होगा, लेकिन अगर आप भी इसी तरह के आइडियाज़ डिज़ाइन करती हैं तो आप बहुत ही खूबसूरत लगती हैं। और जब भी आप इस तरह के बैक नेक के डिज़ाइंस को डिज़ाइन करें तो ये ज़रूर सोच लेना कि आपका डिज़ाइन सबसे यूनिक और हटके होना चाहिए, क्योंकि क्योंकि जो भी आपके डिज़ाइन को देखे वो आपके डिज़ाइन की कॉपी करना चाहे। यही होती है कि यूनिक डिज़ाइंस की स्पेशलिटी। सो अगर आप भी इसमें से कोई अपने लिए चूज़ कर चुकी हैं या फिर करने वाली हैं जिसे आप अपनी नेक्स्ट ब्लाउज़ के डिज़ाइंस पर ट्राई करेंगी तो आप उसका इजली स्क्रीनशॉट ले सकते हो, ताकि आप जब भी अपने लिए स्टाइल करवाएं तो वो स्क्रीनशॉट दिखाकर आप इजली स्टाइल कर सकें। सो हम उम्मीद करते हैं आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको इस वीडियो में कोई ना कोई आइडिया और डिज़ाइन अपने लिए मिला होगा। सो अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक, हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड अपने फ्रेंड्स अपनी फैमिली मेम्बर के साथ ये वीडियो शेयर ज़रूर करना, ताकि वो भी इतने अच्छे अच्छे डिज़ाइंस को मिस ना कर दें। और स्पेशली अगर आपके माइंड में कोई भी क्वेश्चन है या फिर कोई भी सजेशन है इस टॉपिक के रिगार्डिंग या फिर किसी और टॉपिक के रिगार्डिंग, तो आप हमें ईजिली कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। सो वीडियो के अंत तक देखने के लिए आपका thank you. मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ एक नई फैशन ट्रेंड के साथ। So thank for watching.